Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. आज की इस वीडियो में भी आप लोगों को बहुत ही अच्छे अच्छे फॉर्मेशंस, स्ट्रक्चर्स मिलने वाले हैं। वीडियो आप बहुत ध्यान से देखना और मैं कोशिश करूंगा कि मैं पूरा समझा सकूं ग्रामेटिकल, उसको अलग अलग तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या अलग अलग फॉर्मेशंस और हो सकती थी, तो ये सब बताने की कोशिश करूँगा। आप कोई नोट पैड नोटबुक लेकर बैठ जाइए, कोई भी चीज़ आपको इंपॉर्टेंट लगती है जो आप अपनी कन्वर्सेशन में ऐड कर सकें वो चीज़ आप लिख लीजिए और उनको अपनी कन्वर्सेशन में ऐड कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, पहला सेंटेंस है, एक बार मेरे जीवन में एक दौर आया। ठीक है, इस सेंटेंस को आप अगर चाहो तो आ, मतलब एक्शन के तौर पे भी बना सकते हो। दौर आया इस तरीके से, आने को एक्शन के तौर पे ले सकते हो और पास्ट इंडेफिनिट बना सकते हो। इसको अगर आप चाहो तो इसको आप सिंपल पास्ट में भी रख सकते हो, there was करके। ठीक है, मैं दोनों तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, अगर मैं इसको ऐसे करूँ कि एक बार मेरा बुरा दौर था, ठीक है, so once there was a there was a phase of my life, इस तरीके से कि एक बार मेरे जीवन का एक दौर था, इस तरीके से मैंने बना दिया। ठीक है, once there was a phase of my life. ठीक, सेकंड अगर मैं इसको एक्शन के रूप में लूँ, सो एक्शन के रूप में यहाँ पे क्या होगा, एक बार के लिए वंस लगाओ, साइड में रख दो, मेरे जीवन में एक दौर आया, मेरे जीवन में एक दौर आया। अब डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। तो डूअर कौन है, जो आया, कौन आया, एक फेस, ठीक है, एक दौर, दौर को फेस, सो अ फेस, फिर डिड लगेगा मेन वर्ड और फिर एक्शन आएगा आना, कम, लेकिन डिड छुप गया, कम के अंदर सेकंड फॉर्म बन गई। A phase came into my life, ठीक है, तो मेरे जीवन में एक दौर आया। ठीक है, तो पूरा बना, एक बार मेरे जीवन में एक दौर आया, once a phase came into my life, जब मैं दिवालिया हो गया था। ठीक है, जब मैं दिवालिया हो गया था। अब यहां पे भी अगर आप चाहो सो एक्शन लगा सकते हो, I went, इस तरीके से कि मैं किसी कंडीशन के, के अंदर चला गया था। ठीक है, I got, ये भी हो सकता है यहाँ पे। ठीक है, I became, ये भी हो सकता है, सब मतलब इनमें डिड छुप रहा है तीनों के अंदर ही, सो आप यहाँ पे इन तीनों का भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन इस सेंटेंस को चाहो सो आप सिंपल पास्ट के फॉर्म में रख दो कि जब मैं दिवालिया हो गया था, मतलब जब मैं दिवालिया था, मैंने इस तरीके से बना दिया। होने की फॉर्मेशन में मैंने बता दिया बिकम, गेट, आप इनका यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो जब मैं दिवालिया हो गया था, जब के लिए वैन लगाओ, साइड में रख दो। ठीक, सेंटेंस पकड़ते हैं, मैं दिवालिया हो गया था। ठीक है, मैं दिवालिया था। ठीक है, सिंपल पास्ट के फॉर्मेशन में रखते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था। सो, किसकी बात कर रहा हूँ, मैं की, आए, उसके साथ मेन वर्ड लगेगा वॉज। अब क्या था मैं, बैंकरप्टेड। ठीक है, बैंकरप्ट का मतलब होता है दिवालिया, मतलब सब कुछ आ, चला जाना, कुछ भी नहीं है पास में। So once I was bankrupted. ठीक है, अगर आप इसको पास्ट इंडेफिनिट के फॉर्म में बनाना चाहो तो वंस I got इस तरीके से बन सकता है, गेट के अंदर डिड छुप जाएगा। ठीक है, सो जब मैं दिवालिया हो गया था, when I was bankrupted. अगर ये सवाल होता मैं कब दिवालिया हो गया था, तो when was I आ जाता। ठीक है, व्हेन के बाद वॉज आता, क्योंकि when question word की तरह यूज होता है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड नहीं है ये। So when I was bankrupted, जब मैं दिवालिया हो गया था। मैंने जो कंपनी बनाई थी, मैंने जो कंपनी बनाई थी वो घाटे में चली गई थी। ठीक है, So the company which I made, ठीक, जो कंपनी मैंने बनाई थी, ठीक है, तो इस ऐसी जो चीज़ें होती हैं, मैंने कई बार बताया हुआ, आप द से शुरू कर दो और उस चीज़ के बारे में बताओ जिसकी जिसमें जो जो लगा हुआ है, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ जो लड़का सोफे पे बैठा हुआ है तो the boy who is sitting on the sofa, ऐसे, ठीक है। सो यहाँ पे क्या, जो कंपनी मैंने बनाई थी, अब लड़के के लिए मैंने हु का यूज़ किया, लेकिन मैंने बताया हुआ है अगर किसी चीज़ की बात कर रहे हैं तो विच का यूज़ होगा, बातों की अगर कुछ बात कर रहे हैं तो व्हाट का यूज़ हम करते हैं। तो यहाँ पे कंपनी कुछ ऐसी चीज़ तो है नहीं कि भाई काउंटेबल नहीं है, बिल्कुल काउंटेबल है, एक या दो तीन चार होंगी, चलो ठीक है। So the company which I made, so the company which मतलब जो कंपनी मैंने बनाई थी, I did make आना चाहिए, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, doer main word action, I did make, लेकिन डिड छुप गया मेक के अंदर, वो मेड बन गया। So the company which I made, जो कंपनी मैंने बनाई थी वो घाटे में चली गई, ठीक है। अब घाटे में चली गई, यहाँ पे भी आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस लगेगा, ठीक है जी। सो डूअर दोबारा लगाने की जरूरत नहीं है, कौन घाटे में गया, कंपनी ही गई, तो कंपनी की ही बात चलती हुई आ रही है। सो दोबारा से आपको कंपनी मेंशन करने की जरूरत नहीं है। मेन वर्ड और एक्शन लगा देंगे, सो मेन वर्ड डिड होगा और एक्शन यहाँ पे गो, चली चली जाना, ठीक है। लेकिन डिड छुपा गो के अंदर वेंट बन गया, वेंट इनटू लॉस, ठीक है, वो घाटे में चली गई। सो मैंने जो कंपनी बनाई थी वो घाटे में चली गई, the company which I made went into loss. मैं करोड़ों के कर्ज में था, ठीक है। अब इसमें कुछ तो इसमें कुछ एक्शन है ही नहीं, ठीक है, कोई एक्शन तो है ही नहीं इसके अंदर। सो ये सिंपल पास्ट सेंटेंस है, फॉर्मेशन वही होगी, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, ठीक है। सो मैं करोड़ों के कर्ज में था, किसकी बात कर रहे हैं, मैं की, आई, फिर लगेगा उसके साथ वॉज। अब मैं क्या था, कर्ज में था करोड़ों के, ठीक है। सो कर्ज में होना मतलब हम बोलते हैं इन अ डेट्स, ठीक है। डेप्ट्स में बी की आवाज नहीं है तो डेट्स ही उसको बोलते हैं। So I was in a debts of crores, ठीक है, कि मैं करोड़ों के कर्ज में था, I was in a debts of crores. मेरा व्यक्तिगत बैंक बैलेंस शून्य था, ठीक है। अब ये भी सेंटेंस कौन सा है, ये भी आपका सिंपल पास्ट है, कोई एक्शन तो इसमें है ही नहीं। फॉर्मेशन सेम रहेगी कि किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, ठीक है। सो मेरा व्यक्तिगत बैंक बैलेंस शून्य था, बात किसकी चल रही है, मेरे व्यक्तिगत बैंक बैलेंस की। व्यक्तिगत का मतलब पर्सनल, ठीक है। अब Amitabhbachchan भी शुद्ध हिंदी बोलते ही हैं, ठीक है। सो मेरा व्यक्तिगत बैलेंस, इसकी बात चल रही है। So my personal bank balance, ठीक है। बैंक बैलेंस क्या होता है, मतलब बैंक में कितना अमाउंट रखा हुआ है वो चीज़। So my personal bank balance, फिर आएगा मेन वर्ड, सिंगुलर चीज़ है तो वॉज, क्या था वो, जीरो, शून्य। So my personal bank balance was zero, मेरा व्यक्तिगत बैंक बैलेंस शून्य था। कमाई के सारे रास्ते बंद थे, ठीक है, अब ये सेंटेंस भी आपका सिंपल पास्ट ही है, एक्शन तो कुछ है ही नहीं। अगर बंद हो गए थे ऐसा कुछ होता तब तो यहाँ पे एक्शन होता कि होना, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसके अंदर कुछ एक्शन तो है ही नहीं कि सारे रास्ते बंद थे, तो इसमें कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ बताई जा रही है कि हाँ भाई ऐसी चीज़ थी, ये चीज़ थी। सो फॉर्मूला सेम, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था। सो कमाई के सारे रास्ते बंद थे, किसकी बात कर रहे हैं, कमाई के सारे रास्तों की। सो कमाई के सारे रास्ते, all the ways to earn, ठीक है, all the ways to earn, कि कमाई के सारे रास्ते। अब आएगा मेन वर्ड। अब यहाँ पे जो वेज है मतलब रास्तों की बात कर रहे हैं तो प्लूरल चीज़ है, तो इसके साथ वर आएगा। So all the ways to earn were, अब वो क्या थे, बंद थे। अब बंद यहाँ पे वो उसकी मतलब किसी कंडीशन के अंदर थे कि इस वाली कंडीशन, तो क्लोज नहीं आएगा, क्लोज्ड आएगा, ठीक है। जिन चीज़ों की फॉर्म चेंज हो सकती है ऐसी जगह पे उनकी फॉर्म चेंज आपको मिलेगी, ठीक है। दीवार पेंटेड थी, ठीक है, मतलब पेंट की हुई थी इस तरीके से। सो रास्ते बंद थे, किस कंडीशन में थे, बंद वाली कंडीशन में। जैसे कि मैं बोलूं कि जब मैंने उसको देखा भाई मैं सरप्राइज्ड था, सो मैं सरप्राइज नहीं था, मैं सरप्राइज्ड था, तो ड लगेगा, ईडी लगेगा उसमें कि मैं उस फॉर्म के अंदर था। सो कमाई के सारे रास्ते क्या थे, क्लोज नहीं थे, क्लोज्ड थे, बंद हो चुके थे, वो वाला सेंस है। सो कमाई के सारे रास्ते बंद थे, all the ways to earn were closed. Dhiru भाई को इस बारे में पता चला, ठीक है, धीरू भाई को इस बारे में पता चला। अब पता चलने को हम क्या बोलते हैं, गेट टू नो, ठीक है, गेट टू नो ये चीज़ है पता चलना, ठीक है, ऐसा। तो धीरू भाई को इसके बारे में पता चला, ठीक। सो यहाँ पे सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है आपका कौन सा, पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है जी। सो पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ना नेगेटिव है और ना ही क्वेश्चन है। फॉर्मेशन क्या होगी, डूअर मेन वर्ड एक्शन, यही होगी। सो धीरू भाई को इस बारे में पता चला, यहाँ पे डूअर कौन है, किसको पता चला, धीरू भाई को। सो धीरू भाई है या डूअर। सो पहले धीरू भाई, फिर मेन वर्ड आएगा डिड। अब एक्शन है पता चलना, सो गेट टू नो, लेकिन सिंपल सेंटेंस है तो डिड छुप गया गेट टू नो के अंदर और वो बन गया got to know. So Dhiru भाई got to know about this, कि धीरू भाई को इसके बारे में पता चला, ठीक है, ठीक है। आपको ये गेट टू नो आप कई जगह यूज कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप सेंटेंस बनाकर देख लीजिए, आपको बहुत इजीली बन जाएंगे ये, ठीक है। कि तुम्हें पत-, क्या तुम्हें पता चला उसके बारे में, so did you get to know about this, ऐसे हम बात कर सकते हैं। जैसे हम ये भी बोलते हैं ना मुझे कुछ पता चला है, so I have got to know something. So, uh, उन्होंने अपने बेटे और मेरे दोस्त अनिल को बुलाया और कहा, उन्होंने अपने बेटे और मेरे दोस्त अनिल को बुलाया और कहा। सेंटेंस कौन सा है, ये भी सेंटेंस आपका पास्ट इंडेफिनिट है। शायद इसमें आपको पास्ट इंडेफिनिट और सिंपल पास्ट के सेंटेंस ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि बात ही पास्ट की चल रही है, <laughs> राइट। तो कुछ सेंटेंस है वो प्रेजेंट में हो सकते हैं नैरेशन में आ, आ, आने के बाद, लेकिन मोस्टली आपको पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट सिंपल में ही मिलेंगे। सो उन्होंने अपने बेटे और मेरे दोस्त अनिल को बुलाया और कहा।
ठीक, तो सेंटेंस कौन सा है, पास्ट इंडेफिनिट है, फॉर्मूला सेम रहेगा डूअर मेन वर्ड एक्शन, क्योंकि ना नेगेटिव है और ना ही क्वेश्चन आ रहा है। सो डूअर कौन है, उन्होंने, मतलब वे, वह, ही, ठीक है। सो ही, फिर मेन वर्ड डिड, एक्शन क्या है, बुलाना, बुलाने को भी हम क्या बोलते हैं, कॉल, ठीक है। सो ही डिड कॉल आना चाहिए, लेकिन डिड छुपा कॉल के अंदर, सेंटेंस सिंपल है तो कॉल्ड बन गया। ही कॉल्ड, उन्होंने बुलाया किसको, हिज सन, अपने बेटे, एंड माई फ्रेंड, और मेरे दोस्त अनिल, ठीक है। तो उन्होंने अनिल जो है मेरे दोस्त और उनके बेटे, उनको बुलाया। So he called his son and my friend Anil, उन्होंने अपने बेटे और मेरे दोस्त अनिल को बुलाया और कहा। अब जो ये है ना और कहा, ये सेंटेंस भी आपका पास्ट इंडेफिनिट ही है, लेकिन और उन्होंने कहा दोबारा मैंने मेंशन नहीं किया डूअर कौन है। सेम English में भी होता है, दो दो बार आपको एक ही कॉन्टेक्स्ट में मेंशन नहीं करना होता है कि he called and he said, इस तरीके से कोई ज़रूरत नहीं है। ही कॉल्ड एंड सेड इस तरीके से बन जाएगा। तो यहाँ पे डिड छुपा हुआ है से के अंदर। So he called his son and my friend Anil and said, और कहा, तो उन्होंने अपने बेटे और मेरे दोस्त अनिल को बुलाया और कहा वो बुरे दौर से गुजर रहा है। ठीक है जी, यहाँ पे एक्शन है कि गुजर रहा है, गुजरना यहाँ पे एक्शन है, ठीक है। अब किसी दौर से गुजरना मतलब गो थ्रू का यूज होता है यहाँ पे, किसी चीज़ से होकर गुजरना, चाहे वो टाइम है, कोई एक टनल है, कोई आप बुक भी अगर पढ़ रहे हो ना शुरू से लेके एंड तक, एक पूरा उसमें से गुजर रहे हो, तो वहाँ पे भी थ्रू का यूज़ होता है, गो थ्रू का, ठीक है, इस तरीके से यूज़ होते हैं। सो यहाँ पे किसी वक्त से गुजरना, किसी दौर से गुजरना, उसके लिए भी गो थ्रू का यूज़ होता है। सो वो बुरे वक्त से, या सॉरी, वो बुरे दौर से गुजर रहा है, ठीक है, या वक्त होता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। सेंटेंस ये वाला है यहाँ पे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, ठीक है। सो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में इज एम आर लगेंगे, एक्शन की first form plus I N G आएगी, ये तो पता है। So doer main word action, इसी की फॉर्मेशन होगी। सो वो बुरे दौर से गुजर रहा है, बात कर रहे हैं वो की ही, फिर आएगा मेन वर्ड ही के साथ इज, फिर एक्शन क्या है यहाँ पे, गो थ्रू, किसी चीज़ से गुजरना, सो गोइंग थ्रू आएगा, ठीक है, क्योंकि I N G लगेगा गो के अंदर। So he is going through, किस चीज़ से गुजर रहा है, he is going through a bad time, वो बुरे दौर से गुजर रहा है, वो बुरे वक्त से गुजर रहा है, उसका बेकार समय चल रहा है, इस तरीके से। So he is going through a bad time, उसे कुछ पैसे दे दो। अब ये सेंटेंस कौन सा है जहां पे हम किसी को कुछ करने के लिए बोलते हैं, तो डू वाला सेंटेंस होता है ये, जहां पे हम अगले को कुछ करने के लिए बोल रहे हैं। अगर सेंटेंस सिंपल होता है तो डू छुपा हुआ रहेगा एक्शन के अंदर, नेगेटिव होगा तो बाहर निकल आएगा, लेकिन यहाँ पे छुपेगा क्योंकि सिंपल है। उसे कुछ पैसे दे दो, so give him some money, यहाँ पे डू छुपा हुआ है गिव के अंदर। अगर सेंटेंस ये बनेगा उसे कुछ पैसे मत दो, सो डू नॉट गिव, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। सो उसे कुछ पैसे दे दो, गिव हिम सम मनी। अनिल ने मेरे पास आकर इस बारे में बताया। अब ये जो सेंटेंस है ये कई तरीके से बन सकता है। मैंने इस चीज़ के ऊपर वीडियो भी बनाई हुई है अलग से कि ये चीज़ करके ऐसे करना, ठीक है। सो यहाँ पे आप बाय प्लस एक्शन में आईएनजी का भी यूज़ कर सकते हो, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और इसको अगर आपको दोनों ही तरीके से समझ में ना आए तो इसको सबसे सिंपल तरीका है, बिल्कुल सिंपल फॉर्मेशन में तोड़ लो। जैसे सेंटेंस है, अनिल ने मेरे पास आकर इस बारे में बताया, तो इसको तोड़ लो, अनिल मेरे पास आया और उसने मुझे इस बारे में बताया, ठीक है। अनिल मेरे पास आया और उसने इस बारे में बताया, बिल्कुल सिंपल हो गया, इस तरीके से बना लेंगे। सो अनिल मेरे पास आया, अब इस पास के लिए टू का यूज़ करते हैं, ठीक है। I am going to doctor, ठीक है, मैं डॉक्टर के पास, नियर वियर का मत यूज़ करना, ठीक है। सो अनिल मेरे पास आया, so doer main word action, past indefinite sentence है, अनिल है डूअर, डिड लगेगा मेन वर्ड और एक्शन है आना, कम, ठीक है, कम टू मी, मेरे पास। सो डिड छुपा कम के अंदर, केम बन गया, Anil came to me, Anil मेरे पास आया और, ठीक है, इसके बारे में बताया, ठीक है, और इस बारे में बताया। सो मुझे मैंने यहाँ दोबारा मेंशन नहीं करा क्योंकि वो कॉन्टेक्स्ट में चलता हुआ आ रहा है, ठीक है, और ना ही मैंने यहाँ पे दोबारा ये मेंशन किया कि किसने बताया, ही, वो मैंने मेंशन नहीं किया। सो वही चीज़ हो गई, अनिल मेरे पास आया और उसने बताया, ठीक है। So Anil came to me and told about this, और इसके बारे में बताया, अनिल मेरे पास आया और इसके बारे में बताया। So Anil came to me and told about this, told क्या है, टेल के अंदर डिड छुपा हुआ है। जो राशि वो मुझे देना चाह रहे थे, ठीक है, अब ये जो चाह रहे थे, इसमें आपको ये भागने की ज़रूरत नहीं है कि ये तो पास्ट कॉन्टिन्यूस बनना चाहिए, ही वॉज वांटिंग, ठीक है, इस तरीके से मत बनाना सेंटेंस, ठीक। तो ये जो सेंटेंस है ये पास्ट इंडेफिनिट ही है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें ही बहुत ज़रूरी है समझनी, कि रटना नहीं है, ठीक है। मतलब क्या है कि जो धनराशि, जो राशि वो मुझे देना चाहते थे, अब हिंदी में हम शुद्ध हिंदी में वैसे चले जाते हैं तो इस तरीके से बोल देते हैं कि जो धनराशि वो मुझे देना चाह रहे थे। यहाँ पे आप पास्ट कॉन्टिन्यूस में बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप विलिंग का यूज़ कर सकते हो, the amount he was willing to give me, इस तरीके से बना सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको ऐसी चीज़ें समझ में ना आए तो वांटिंग वांटिंग का यूज़ मत करना, ऐसी चीज़ों में सेंटेंस को थोड़ा सा ना समझने की कोशिश करना, जो धनराशि वो मुझे देना चाहते थे, ऐसे बना दो सेंटेंस, ठीक है जी। सो जो धनराशि वो मुझे देना चाहते थे, अब मैंने फिर बताया जब जो, जैसे जो, जिन, ये जो सेंटेंस शुरू होते हैं सो आप द से शुरू कर दीजिए और उसमें विच लगेगा अगर कोई काउंटेबल चीज़ है, अगर बातों की बात चल रही है तो व्हाट, इंसान की बात चल रही है तो हु, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो what, which, who को इग्नोर भी कर सकते हो, मैं दोनों तरीके से समझाता हूँ इसी सेंटेंस में। So the amount which he wanted to give me, so the amount which, जो अमाउंट ठीक है, द अमाउंट विच वो मुझे देना चाहते थे, ये पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, वो मुझे देना चाहते थे, मैं डूअर कौन है, वो ही, फिर डिड और फिर एक्शन क्या है, चाहना, वांट टू, डिड छुपा वांट टू के अंदर वांटेड टू बन गया, ही वांटेड टू गिव मी, वो मुझे देना चाहते थे, ठीक है। तो ये एक तरीका हो गया the amount which he wanted to give me, एक तरीका ये हो गया। अगर आप चाहो तो विच, व्हाट, इनको हटा सकते हो, the amount he wanted to give me, ठीक है। तीसरी चीज बताऊं, आप यहाँ पे दैट का यूज कर सकते हो, वो भी बहुत चलता है, the amount that he wanted to give me, ठीक है। तो ये कई सारे तरीके होते हैं, एक ही तरीके को पकड़ के कंफ्यूज मत होना कि इसी को ही मैं पकड़ के पीछे चलूंगा ना, कई सारे तरीके होते हैं। सो जो राशि वो मुझे देना चाह रहे थे, मतलब चाहते थे, so the amount which he was willing to give me, एक तरीका ये है, the amount which he wanted to give me, एक तरीका यहाँ पे ये है। उससे मेरी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाती, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है ये भी बहुत सारे तरीकों से बन सकता है, लेकिन मैंने इसकी एकदम टिपिकल फॉर्मेशन ही रखी है, बिल्कुल टिपिकल फॉर्मेशन। उससे मेरी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाती। सो एक तो तरीका ये हो गया कि मैं यहाँ पे डूअर दिखा दूं कि वो पैसा, वो राशि, सो that amount, ठीक है, that amount could end all my problems. एक तरीका ये हो गया कि मैंने यहाँ पे डूअर मेंशन कर दिया कि डूअर कौन है, वो राशि, वो अमाउंट, वो यहाँ पे डूअर है। सेकंड तरीका है उससे मेरी सारी परेशानियां खत्म हो जाती। मैं यहाँ पे जोर किस चीज़ के ऊपर दे रहा हूँ, काम के ऊपर जोर दे रहा हूँ, मैं पर्सन के ऊपर जोर नहीं दे रहा, किस चीज़ से होती है उसके ऊपर जोर ही नहीं दे रहा मैं, ठीक है। सो ये पैसिव सेंटेंस भी बन सकता है। अब पैसिव सेंटेंस कौन सा है, हो जाती मतलब हो सकती थी, ठीक है। सो कुड वाला सेंस आया, कुड वाला सेंस आया कि ऐसा वो कर सकता था, ऐसा हो सकता था, ठीक है, ऐसे ही ऐसा हो जाती, ठीक। तो कुड के अंदर जब हम पैसिव सेंटेंस बना सकते हैं कि भाई तुम उसको पीट सकते थे, ठीक है। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे, तो इसमें क्या होता है कि कुड हैव का यूज़ होगा, सॉरी कुड बी का यूज़ होगा और थर्ड फॉर्म लगेगी, ठीक है, कि दीवार को पेंट किया जा सकता था। अब अगर मैंने बोला कि तुम उसको पीट सकते थे तो यहाँ पे तो could have का यूज़ होगा, क्योंकि यहाँ पे ये एक्शन, मतलब ये पैसिव सेंटेंस नहीं है, ये एक्टिव सेंटेंस है कि you could have done this, तुम ऐसा कर सकते थे। लेकिन जब मैं काम के ऊपर जोर दे रहा हूँ कि दीवार को पेंट किया जा सकता था, ठीक है, so could be plus third form का यूज़ करो आप। So my all problems could be ended by that, उससे हो सकती थी ख़त्म, ठीक है। दीवार को पेंट, दीवार पेंट हो सकती थी, the wall could be painted, this work could be done, ये काम हो सकता था, इस तरीके से। सो उससे मेरी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाती, माई ऑल प्रॉब्लम्स, ठीक है। पहले किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, फिर मेन वर्ड और वो क्या हो सकता था। सो, किसकी बात कर रहे हैं? मेरी सारी परेशानियों की, माई ऑल प्रॉब्लम्स, फिर मेन वर्ड कुड बी। अब एक्शन क्या है? खत्म होना, तो उसकी थर्ड फॉर्म लगेगी एंडेड बाय that, ठीक है। सेकंड, मैंने पहला तरीका आपको ये, ये भी बता दिया था कि that could end my all problems, ये भी तरीके से बना सकते हो अगर आप उसको एक्शन फॉर्मेशन के अंदर लेना है, ठीक है। That could have ended my all problems, that could add my all problems, ये कई सारे तरीके से बना सकते हो आप सेंटेंस को। सो, उससे मेरी सारी परेशानियां खत्म हो जाती, ठीक है। ये सेंटेंस बन गया। नेक्स्ट देखते हैं, उनकी उदारता पर मैं भावुक हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे चाहो इस सेंटेंस को आप सिंपल पास्ट में रख सकते हो कि I was emotional, मैं भावुक था, ठीक है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे सेंस लेना है, ठीक है, कि सर यहाँ पे एक्शन वाला लेते हैं कि एक्शन में क्या होगा, तो गेट का यूज होगा कि मैं किसी फॉर्म में हो गया। सो पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस लिया, doer main word action, I did get, ठीक है, डिड छुपा गेट के अंदर गॉट बन गया, I got emotional, मैं इमोशनल हो गया, भावुक हो गया। किस चीज़ पर? उनकी उदारता पर। उदारता क्या होती है? Kindness, on his kindness. So I got emotional on his kindness, इसको आप सिंपल पास्ट में ही बना सकते थे कि I was emotional on his kindness, ठीक है। लेकिन मुझे लगा कि मैं उनकी उदारता को स्वीकार नहीं कर पाऊंगा। लेकिन के लिए बट लगाओ, साइड में रख दो, सेंटेंस पकड़ते हैं, मुझे लगा। अब ये लगा कैसे? इसने महसूस किया, मतलब वो महसूस करके लगा इसको, इसको वो महसूस हुआ। सेंटेंस कौन सा है? Past indefinite, doer main word action, I did feel, doer main word action, I did feel. लेकिन डिड छुपा फील के अंदर और वो क्या बन गया? फेल्ट, बट I felt, लेकिन मुझे लगा, लेकिन मैंने महसूस किया कि दैट मैं उनकी उदारता को स्वीकार नहीं कर पाऊंगा। पास्ट में बैठ के फ्यूचर के बारे में सोच रहा हूँ और मैं अब बता रहा हूँ कि मैं पास्ट में बैठ के ये सोच रहा था, तो ऐसी जगह पे वुड का यूज़ होता है। मैंने चीज़ कई बार बताई हुई है, ठीक है, कि अगर आज मान लीजिए बीस तारीख है और मैं बात कर रहा हूँ कि मैं पंद्रह तारीख को बैठ के सोच रहा था कि मैं सोलह तारीख को ये करूँगा, तो वो सोलह तारीख मेरे लिए आज पास्ट हो गई, ठीक है। So I was thinking that I would do that, इस तरह से सेंटेंस बनेगा। But I felt that I would not be able to accept his kindness. ये सेंटेंस कौन सा है? मैंने बता दिया, वुड वाला है, वुड बी, ठीक है। So I would not be able. अब फ्यूचर की जब हम बात करते हैं, ठीक है, फ्यूचर की जब हम बात करते हैं कि मैं ये नहीं कर पाऊंगा, ये नहीं कर सकूंगा, तो मैंने बताया है will be का यूज होता है। लेकिन अब यहाँ पे वुड बी का क्यों यूज हुआ? क्योंकि मैं पास्ट में बैठ के फ्यूचर की सोच रहा हूं। अगर मैं अभी की बात कर रहा हूं कि मैं कल नहीं खेल पाऊंगा, so I will not be able to play, समझ रहे हो, I will not be able to play tomorrow, अगर मैं अभी बात कर रहा हूं। लेकिन मैं अगर सोलह तारीख को बोल रहा था कि मैं सत्रह को नहीं खेल पाऊंगा और मैं बीस तारीख को बता रहा हूं, so I would not be able, so will be able ये होता है फ्यूचर की can form, आप ये मान के चलो, ठीक है। अब यहाँ पे वुड लगेगा क्योंकि पास्ट में फ्यूचर की सोच रहे हैं, सो वुड बी एबल का यूज होगा, ठीक है। सो I would not be able to accept his kindness, doer main word not action, ये फॉर्मेशन है। अब मैंने बताई हुई है हैज़ बीन हैव बीन हो, वुड बी विल बी हो, इनमें जब नॉट लगना हो या फिर इनको पहले लेकर आना हो क्वेश्चन में, तो ये दोनों सेपरेट हो जाते हैं, ठीक है, इन दोनों के बीच में गैप आ जाता है। तो जो नॉट आएगा वो वुड के साथ आएगा, ना कि वुड, वुड बी के साथ नॉट नहीं आएगा, सिर्फ वुड के साथ नॉट आएगा और फिर बी बाद में लगेगा, ठीक। सो डूअर कौन है, आई, एक्शन क्या है वुड, फिर लगा नॉट, बी जो वुड बी का बचा हुआ है वो लगा उसके बाद में। So doer main word not, और एक्शन क्या है यहाँ पे, सॉरी, uh, फिर लगा एबल टू, ठीक है, will not be able to, ये साथ में ही चलेगा पूरा। एक्शन क्या है यहाँ पे, स्वीकार करना। So accept his kindness, I would not be able to accept his kindness, लेकिन मुझे लगा कि मैं उनकी उदारता को स्वीकार नहीं कर पाऊंगा, but I felt that I would not be able to accept his kindness. भगवान की कृपा से कुछ कठिन समय के बाद, अब जो ये टर्म है भगवान की कृपा से, ऊपर वाले की दुआ से, ऊपर वाले की कृपा से, जो ये चीज़ बोलते हैं, तो इसके लिए प्रॉपर एक स्ट्रक्चर है हमारे पास, by the grace of God, ठीक है, by the grace of God, कि भगवान ऊपर वाले की कृपा से, इस तरीके से। कुछ कठिन समय के बाद, आफ्टर सम डिफिकल्ट टाइम, ठीक है, ये तो सिंपल ही है, इसमें तो कुछ बताने वाली बात ही नहीं है। आफ्टर सम डिफिकल्ट टाइम, कुछ कठिन समय के बाद समय बदला, ठीक है, समय बदला। अब ये सेंटेंस कौन सा है, इसमें एक्शन है, समय बदला, बदलना एक एक्शन है यहाँ पे, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, कौन बदला, समय, सो टाइम, फिर मेन वर्ड आएगा डिड, एक्शन है चेंज, लेकिन डिड छुपा चेंज के अंदर, वो चेंज्ड बन गया। भगवान की कृपा से कुछ कठिन समय के बाद समय बदला, by the grace of God after some difficult time, time changed. मुझे काम मिलने लगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, मतलब इसको अगर आप बनाने लग जाओगे तो बहुत कंफ्यूज हो जाओगे कि अगर इसको टिपिकल वर्ड टू वर्ड पकड़ोगे, इस ऐसे सेंटेंस को बनाओ कि मुझे काम मिलना शुरू हो गया, तो एक्शन जब आपको कंफ्यूज करे तो एक्शन को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दो, ठीक है। तो मुझे काम मिलने लगा मतलब मुझे काम मिलना शुरू हो गया, ठीक है। So doer main word action, past indefinite का सेंटेंस है। सो डूअर कौन है, मैं, आई, फिर did, एक्शन क्या है, शुरू हो गया, सो स्टार्ट। अब यहाँ पे डिड छुपा स्टार्ट के अंदर, I started, ठीक है, I started getting work, काम मिलना, ठीक है, I started getting work, मुझे काम मिलना शुरू हो गया। और धीरे धीरे मैं अपने सारे कर्ज चुका पाया। अब ये जो पाया है, ठीक है, मतलब कोई चीज़ मैं कर सका, कैन की पास्ट फॉर्म मतलब कुड लगेगा यहाँ पे, ठीक है जी। अब कुड के कई सारे यूज होते हैं, सिर्फ यही रट के मत बैठ जाना कि कैन की पास्ट फॉर्म ही होती है। Could would के ऊपर मैंने एक दो तीन वीडियोस बनाई हुई हैं, आप उनको देख लेना, ठीक है। और धीरे धीरे मैं अपने सारे कर्ज चुका पाया, तो कुड वाला सेंटेंस है। देखो अब यहाँ पे और धीरे धीरे, अब मैंने वही चीज़ बोली हुई है, सेंटेंस ना आप डूअर से पकड़ा करो, ठीक है। जैसे मैं अपने सारे कर्ज चुका पाया धीरे धीरे, आप ऐसे भी बना सकते हो, या फिर जो इससे पहले का, पहले की जो चीज़ बची हुई है उसको बना के साइड में रख दो, और धीरे धीरे एंड ग्रेजुअली, धीरे धीरे को स्लोली स्लोली मत बोला करो, ठीक है। ये तो चीज़ लिटरली हो गई।
ठीक है कि मतलब अगर कोई मैं काम कर रहा हूँ, मैं तेज़ तेज़ लिख रहा हूँ या फिर मैं तेज़ तेज़ बोल रहा हूँ, आप वहाँ पे स्लोली वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब मैं ऐसे बात करता हूँ ना कि भाई मेहनत करते रहो, पढ़ाई करते रहो, ध्यान देते रहो, धीरे धीरे आपको आ जाएगा। तो इस धीरे धीरे को हम स्लोली स्लोली नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलते हैं ग्रेजुअली, ठीक है। और धीरे धीरे एंड ग्रेजुअली। अब यहाँ से सेंटेंस पकड़ते हैं, मैं अपने सारे कर्ज चुका पाया, मैं अपने सारे कर्ज चुका सका। So doer main word action की फॉर्मेशन है। सो डूअर कौन है? I. Main word could. Action क्या है? कर्ज चुकाना। अब इसको मैंने बताया हुआ है, इसको हम बोलते हैं रीपे, ठीक है, रीपे कि कोई चीज़ ली हुई है मैं चुका रहा हूँ, चुकाने को बोलते हैं repay. So I could repay my all debts, ठीक है, सारे कर्ज। और धीरे धीरे मैं अपने सारे कर्ज चुका पाया। And gradually I could repay my all debts. एक बार मुझे धीरू भाई के यहाँ से एक पार्टी में आमंत्रित किया गया। अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली है, ठीक है, आमंत्रित किया गया, किसने किया उस चीज़ से फर्क नहीं पड़ता, किया गया तो ये एक पैसिव सेंटेंस है, ठीक है, समझ रहे हो। तो आ, एक बार के लिए वंस लगा दो, इसको रखो साइड में, डूअर से पकड़ते हैं। मुझे धीरू भाई के यहाँ एक पार्टी में आमंत्रित किया गया, ठीक है। सो पास्ट का सेंटेंस है पैसिव वाला, वॉज वर का यूज होगा और थर्ड फॉर्म आएगी। पैसिव में थर्ड फॉर्म आपको समझ में आ जानी चाहिए, थर्ड फॉर्म लगेगी। So doer main word action, उसी की फॉर्मेशन है। डूअर कौन है, मतलब किसको, किस पे काम किया गया था, मुझे बुलाया गया था ना, सो आई। वैसे तो यहाँ कोई डूअर है नहीं, किसने किया वो तो पता ही नहीं है, लेकिन किस चीज़ की बात कर रहे हैं, मुझे बुलाया गया, सो आई। फिर वॉज मेन वर्ड लगा, एक्शन क्या है यहाँ पे, बुलाना, तो आमंत्रित करना, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, इनवाइट। उसकी क्या लगेगी, third form. So I was invited, मुझे आमंत्रित किया गया था, इन अ पार्टी, एक पार्टी में, एट धीरू भाई प्लेस, धीरू भाई के यहाँ पर, धीरू भाई की जगह पर, इस तरीके से। सो, एक बार मुझे धीरू भाई के यहाँ एक पार्टी में आमंत्रित किया गया। Once I was invited in a party at Dhiru Bhai place. ऊपर एक लॉन में धीरू भाई अपने दोस्तों के साथ बैठे थे, ठीक है। सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है आपका पास्ट कॉन्टिन्यूस, ठीक है। सो सेंटेंस यहां से पकड़ते हैं, धीरू भाई अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए थे, सेंटेंस है यहां से। इसके जो पहले की चीज है ना, ऊपर एक लॉन में, इसको पहले बना दो या एंड में बना दो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं पहले बना के खत्म कर देता हूं। ऊपर एक लॉन में, अब मैंने बताया हुआ है ऊपर को अगर हम वैसे बोलते हैं अपस्टेयर्स, नीचे को डाउन स्टेयर्स, ठीक है। So in a lawn upstairs या फिर अपस्टेयर्स इन अ लॉन, दोनों बिल्कुल ठीक है। So in a lawn upstairs, ऊपर एक लॉन में। अब सेंटेंस पकड़ते हैं, धीरू भाई अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए थे, बैठे थे, ठीक है। तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस है। So doer main word action, doer कौन है, बैठा हुआ कौन था, धीरू भाई। मेन वर्ड क्या लगेगा, वॉज वर में से वॉज, क्योंकि सिंगुलर है। एक्शन क्या है, बैठना। सो एक्शन की first form plus I N G. So Dhiru Bhai was sitting, ठीक है, धीरू भाई बैठे हुए थे विद his friends, अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, सिंपल है। ऊपर एक लॉन में धीरू भाई अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए थे। In a lawn upstairs Dhiru Bhai was sitting with his friends.
मुझे वहां देखकर उन्होंने मुझे बुलाया। अब इस चीज़ का मैंने बताया हुआ है, बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। अ, चाहो तो हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म, ठीक है, या फिर आफ्टर का यूज़, मतलब इसको तोड़ सकते हो, ठीक है, बाय का यूज़ कर सकते हो, सिंपल आईएनजी लगा सकते हो, बहुत सारे तरीके होते हैं। मैंने यहाँ पे आफ्टर का यूज़ कर दिया, इसको तोड़ देते हैं सिंपल फॉर्मेशन में। मुझे वहाँ देखकर उन्होंने मुझे बुलाया, तो मुझे देखने के बाद उन्होंने वहाँ मुझे बुलाया, ठीक है। पहले उन्होंने मुझे देखा, फिर उन्होंने मुझे बुलाया, तो इसको मैं दूसरे तरीके से आपको बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो आफ्टर सीइंग मी, ठीक, आफ्टर सीइंग मी, मुझे देखने के बाद। अब आफ्टर और बिफोर के बाद एक्शन जो होता है उसमें आईएनजी आपको मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि हिंदी में ना, हिंदी में आपको ना नी ने वाला सेंस मिल जाएगा आफ्टर और बिफोर से पहले। जैसे मैं बोलूँ सोने से पहले दवाई खा लेना, तो सो ना, ना का सेंस लग गया यहाँ पे, सोने से पहले सोने, ठीक है। आ, नहाने के बाद कपड़े सुखा देना, तो नहाने, ठीक। सो जो बिफोर आफ्टर के बाद ये आईएनजी का सेंस होता है ना, हिंदी में भी आप अगर नोटिस करोगे तो नानी ने वाला सेंस मिलेगा, ठीक है। सो मुझे देखने के बाद, आफ्टर सीइंग मी, वहां देयर, उन्होंने मुझे बुलाया, ठीक है, उन्होंने मुझे बुलाया। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है। ही कॉल्ड मी। अब इस सेंटेंस जो शुरू करा मैंने डूअर से शुरू करा कि उन्होंने मुझे बुलाया, ही did call आना चाहिए, डिड छुप गया कॉल के अंदर, ही कॉल्ड मी। बाकी का जो है आप इसको पहले भी लगा सकते हो, बाद में भी लगा सकते हो। He called me after seeing me there, ये भी सही है। After seeing me there he called me, ये भी सही है, ठीक है। सो सेंटेंस जो आप पकड़ो ना, सेंटेंस जहाँ पे डूअर दिए, अगर डूअर वाला सेंटेंस है तो डूअर से पकड़ा करो, अगर सिंपल सेंटेंस है तो किसकी बात चल रही है उससे पकड़ा करो, अगर उसमें डूअर नहीं है तो आपको सेंटेंस बहुत ईजिली बनाने आ जाएंगे, ठीक। उन्होंने मुझे वहां बैठने को कहा। अब ये सेंटेंस देखो डूअर से ही शुरू हो रहा है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। उन्होंने मुझे वहां बैठने को कहा। अब ये जो होता है कहना, भाई नहीं बैठो बैठो, थोड़ा इंसिस्ट करना, मतलब थोड़ा सा जिद करना उस तरीके से। सो ही सेड भी आप लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे इंसिस्ट सही वर्ड लगेगा कि ये मना कर रहा था कि नहीं मैं नहीं, मतलब मैं ठीक हूँ, खड़ा हूँ, लेकिन वहाँ पे थोड़ा इंसिस्ट किया, ठीक है। सो उन्होंने मुझे वहाँ बैठने को कहा, ठीक। So doer main word action, doer कौन है, किसने कहा, उन्होंने, ही, मेन वर्ड लगेगा did, action क्या है, इंसिस्ट, कि कहना उस चीज़ के लिए। सो ही इंसिस्टेड, क्योंकि इंसिस्ट के अंदर डिड छुप गया और सेकंड फॉर्म बन गई। ही इंसिस्टेड क्या, मुझे कोई चीज़ करने के लिए, he insisted me to sit there. अब ये चीज़ की फॉर्मेशन मैंने कई बार बताई हुई है कि मैं किसी से कुछ करवाना चाहता हूँ, ठीक है। सो I want, फिर किससे, फिर टू और फिर क्या काम। सो ही इंसिस्टेड किसको, मी, मुझे, टू किस चीज़ के लिए, बैठने के लिए, सिट there, ये वाली फॉर्मेशन होती है। सो उन्होंने मुझे वहां बैठने को कहा, he insisted me to sit there.
फिर उन्होंने अपने दोस्तों के सामने कहा, ठीक है, अब देखो इस फिर के लिए, अब यहाँ सेंटेंस डूअर से शुरू नहीं हो रहा है, सो फिर के लिए then लगा दिया मैंने, साइड में कर दिया, सेंटेंस पकड़ा यहाँ से, उन्होंने अपने दोस्तों के सामने कहा, यहाँ से पकड़ते हैं sentence. So doer main word action, past indefinite sentence है, डूअर कौन है, उन्होंने ही, मेन वर्ड लगेगा डिड, एक्शन है कहना से, लेकिन डिड छुपा से के अंदर सेड बन गया। He said, उन्होंने कहा, in front of his friends, अपने दोस्तों के सामने, ठीक है। सो फिर उन्होंने अपने दोस्तों के सामने कहा, then he said in front of his friends, ये लड़का गिर गया था, ठीक है, लेकिन अपने बल पर फिर खड़ा हो गया। अब भाई यहाँ पे ध्यान से आप एक चीज़ समझना, क्योंकि यहाँ पे पास्ट परफेक्ट की सेंस आ रही है, मैं वही चीज़ समझाना चाह रहा हूँ, ठीक, ठीक है। पास्ट परफेक्ट में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, मैंने देखा है काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं। मैंने समझाया हुआ है पास्ट परफेक्ट के सेंटेंसेस में कि पास्ट का पास्ट होता है पास्ट परफेक्ट, ठीक है। अगर मैं एक पास्ट के स-, अ, किसी सीन की बात कर रहा हूँ, उससे पहले जो चीज़ हो गई वो पास्ट परफेक्ट है, समझ रहे हो। जैसे सबसे सिंपल एग्जांपल, मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले ट्रेन चली गई, ठीक है। अब मैं मान लीजिए घर आया हूँ बारह बजे, दोपहर को बारह बजे मैं घर आया, और मैं घर आके बता रहा हूँ कि यार मैं स्टेशन ग्यारह बजे पहुँचा था, लेकिन जो ट्रेन थी वो साढ़े दस बजे चली गई थी। तो अब बारह बजे मेरा स्टेशन पहुँचना, जो मैं ग्यारह बजे पहुँचा था, ये भी पास्ट का सिनेरियो है, और साढ़े दस बजे ट्रेन चली गई, ये भी पास्ट है। लेकिन सबसे पहले क्या हुआ, पास्ट का पास्ट, सबसे पहले ट्रेन गई, फिर मैं वहाँ पहुँचा। तो ट्रेन जाने वाला जो सीन है ना, ये आपका पास्ट परफेक्ट है, और मैं वहाँ पहुँचा, ये अभी मेरे लिए पास्ट इंडेफिनिट है, समझ रहे हो। अब यहाँ जो बात चल रही है, यहाँ बात चल रही है अपने बल पर खड़ा हो गया, ये पास्ट इंडेफिनिट है, लेकिन उससे भी पहले क्या हुआ, ये गिर गया था, ठीक है। तो जो ये गिर गया था ना, ये पास्ट परफेक्ट सेंटेंस है, क्योंकि मैं दोनों सीन की बात कर रहा हूँ। तो कोई भी चीज़ आप देखना, नोटिस करना, आपको जब भी हैड का यूज़ कहीं मिलेगा ना इस तरह के सेंटेंसेस में, या तो सेंस दिया हुआ होगा या फिर पूरा सेंटेंस दिया हुआ होगा जो एक पास्ट इंडेफिनिट भी लेकर चल रहा है, ठीक है। तो ये लड़का गिर गया था लेकिन अपने बल पर फिर खड़ा हो गया, तो ये जो लड़का, ये लड़का जो गिर गया था, ये सेंटेंस है पास्ट का पास्ट, ठीक। So this boy had fallen down, so doer main word action, समझ रहे हो, doer main word action, doer कौन है, कौन गिर गया था, ये लड़का, this boy, फिर मेन वर्ड लगेगा हैड, एक्शन की थर्ड फॉर्म लगेगी, सो फॉलन डाउन, नीचे गिर गया था, वही वाला सेंस है, ये लड़का गिर गया था, this boy had fallen down, लेकिन बट अपने बल पर फिर खड़ा हो गया। अब यहाँ पे जो अपने बल पर फिर खड़ा हो गया, यहाँ पे मैंने मेंशन ही नहीं किया हिंदी में भी कि ये अपने बल पर, वह अपने बल पर, ये लड़का अपने बल पर, सेम आपको इंग्लिश में भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है।
अगर कंफ्यूजन हो तो लगा सकते हो। डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। डूअर कौन है, कौन खड़ा हुआ, ये लड़का, दिस बॉय या फिर ही, ठीक है। अब दोबारा खड़े होने को क्या बोलते हैं, गेट अप, ठीक। सो डिड आएगा मेन वर्ड, फिर गेट अप एक्शन, डिड छुपा गेट अप के अंदर, गॉट अप बन गया। So he got up again, दोबारा खड़ा हो गया, ठीक है। On his own strength, on his own strength, इसका मतलब है अपने बल पर, ठीक है, अपने, अपनी शक्ति पर, अपनी स्ट्रेंथ पर, ठीक है। ऑन हिज ओन का आपने सुना ही होगा, मतलब अपने आप, वो वाला मतलब होता है। लेकिन ये कैसे खड़ा हुआ, ऑन हिज ओन स्ट्रेंथ, अपने बल पर खड़ा हो गया, ठीक है। अगर बोलूँ कि अपने टांगों पे खड़ा हो गया, so, uh, he got up again on his own legs, इस तरीके से, ठीक। तो सेंटेंस पूरा क्या बना, ये लड़का गिर गया था लेकिन अपने बल पर फिर खड़ा हो गया। This boy had fallen down but got up again on his own strength. तो ये थे आज के सेंटेंसेस। आई होप वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रही होगी। कोई डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.